किशन जी आप मेरे बुजूर्ग हैं आप मुझे मजबूर मत कीजिए मैं अपने आप में नहीं हूँ कहीं ऐसा नहों मेरे से ऐसे वैसे बात निकले और आपको तकलीप पहुंचे लेकिन सरस्वती जी रेनू तुम नहीं बोलो तो बहतर रहेगा इस गर में तुम्हारी और ह घैसियत बराबर किये हुआ हमने इस खांदान से बेटी लिये है और तुमने दी है जिस तकलीप से मैं गुजर रही हूं उस तकलीप से कल तुम भी कुझर सकती हूं कि तुम्हारी बेटी की गोद भी तो हरी होने वाली है उसे डिलेवरी के लिए अपने घर ले जाना यहां यह घर यह घर मन्हूस है यहां बच्चे जिन्दा बच्चते नहीं है पैदा होते ही मर जाते हैं सम्द DIRECTOR है ईसन जी कैसी बात कर रहे हैं अब क्यों क्यों हुआ कि विजह जय के दुंप जो बच्चे नहीं गए है मेरा पोता मेरा पोता नहीं गया तीन से इकागese एक घर और आप कहते मैं मैं कैसी बात कर रहे हूं है चलो समझते हैं उन पे आसमा से दुआए है आती क्यों अलग हो के जिन्दा रहे हम मौत देती है सब को चुदाए अपने खायल रहे हैं रोना नहीं सुदले सारा समान हमारी एक पार मिलके रहना हमको है साथ चलो आए तभी ना सिंदगी वंकी रहा हम तो पंची है सारे एक डाल गाल हम ये रखेंगे गुल्शन समाल के हम ये रखेंगे गुल्शन समाल के क्या में अभिए तो है साथ साथ आए कभि ना जिन्दगी रूम की रहाओ आओ चलो कि अज़ा कि अज़ा कि अज़ा कि अज़ा है कि अज़ाने नाग कि बैठने नहीं देती कि मैं बुजर्ग हो तुमारा बड़ा भाई हूं कम से कम मेरा मान तो रुखो कि इतना समझाने पर भी वो टस से मस नहीं हुई उन्हें कोई नहीं समझा सकता ताओ जी मा की पुरानी सही लिए हैं लेकिन इस वक्त ऐसे बिएव कर रही हैं जैसे मा से उनकी कभी पहचानी नहीं थी छोड़ो अब निर्मल नर्मदा सुबा से दिखाई नहीं दी किinka में बेठें कमरे में कैं की ए सब लोग बाहार है वो अकरी कमरे में क्या कर रही है बही तुमारी घर welche का मिज़ास कोच समय में नहीं आया है औरा राम तबास शेकुनतलगा ख्यार को एकद्म टूट चुकी है कि ऐसा नहों यह सद्मा वो दिल पर लेके बैठ जाए जी भाई साथ